जैसे ही गर्मिया आती है तो गर्मियों में ना सरफ हमारा जो फेस होता है उसके कलर में हमें एक चेंज फील होता है और हम कहते हैं कि यह डल लग रहा है बलकि हमें हातों पाओं पे भी डलनेस फील होना शुरू हो जाती है इसके साथ साथ आपने देखा होगा कि जो नकल्स ह यह बहुता किसकी फिर्ददह इसे बाद पिर हमें उने तंग करना शुज़र जाते हैं, तो हम ने ओपन च्यूस पहने होते हैं हाफ भी के बहुता है और हम पाउं पाह में रहां तो हमारे हाथ पाहों जो है इसे हाथों की होती है, वे फेस इसे बिल्कुल होती है हाथ और पाओं की स्किन जो होती है, इवन हाथ और पाओं की स्किन में भी फर्ग होता है, बिल्कुल ऐसा नहीं होता कि जैसी पाओं की स्किन है, वैसी हाथों की स्किन होती है, यह मैं आपको बता दूँ कि पाओं की स्किन जो है, वो निस्बतन जादा मोटी होती है, और जो इसकी भी वजह से अगर पाऊं के ऊपर कुछ भी हो जाए तो वहां पर healing जो है वो slow होगी slow process होगा healing का लेकिन अगर जो है अगर हाथों पे होगा तो उसमें ये के comparatively उससे जल्दी हीलिंग हो जाती है ठीक है पाऊं जो है और हाथ जो है जो पाउं होते हैं, उसमें हमारे पास दो सरफेसे होती है, एक हमारे हील्स होते हैं, यानि के पाउं के तलवे होते हैं, जहां पर ये प्रॉब्लम आ रही होती है, कि हील्स हट रही है, पाउं बिल्कुल ड्राय हो रहे हैं, खुश्क हो रहे हैं, क्योंकि जो तेज गरम हवा जैसे ज्यादा गरब मौसम होता है तो उसमें भी यही प्रॉब्लम होती है कि स्किन ऑफर ड्राई रहना शुरू हो जाती है इसegenख पानी की बॉड़ीमे हैं अगर पादी की कमी हो उससे भी प्रॉब्लम होता है लेकिन पाहर जो थोप होती है या उसके इलावा हम क्यूंके ठेबारे शुद पहन रहा होते हैं कि गरम हवा होती है, उसकी वज़ा से हमारी गर्याफ चुंपे बार श्कारी है इस पहना करने के लिए और ऐसे धिया का यह स्केर्च बाओ णेधे लिए आटीक पतो पंपनी उते हैं उनके उपर हमें मॉंस्टराइजेशन च्रैसेन की जलुरत होती है और वहाँ से डेट स्किन को हटानी की रीज़ुन होती है जब से ड्राइब भटे वे रहते हैं. यहां तक के जखम भी बन सकते हैं और उसके अंदर से ब्लाट भी निकल सकता है, ब्लीडिंग भी हो सकती है. और जो पाउं की उपर वाली skin होती है, उसके और प्रॉब्लम्स है. उसमें ये प्रॉब्लम्स आरा होता है कि जिस शेप का जूता पहनते हैं, बिल्कुल वही डिजाइन जो हमारे पाउं पे बनना शुरू हो जाता है गर्मियों के मौसम में. तो मैं आपको बताती हूँ कि ऐसा क्यूं होता है, यह जो पहला कर दुमेरा बने वे और ये इतना खुरा लगता है, और पाउं साफ लगने की वजाए गंदे लगए होते, एक तो यह issue होता है, दूसरा पूर इशु होता है कि पूरे के पूरे पाउं का रंग ऐसे हो हो जाता है है, मधधम पढ़जाता है, काला लगता है ऐसे लगता है जैसे धूब में समला गया है ठीक है मुर्चाया हुआ है और कलर जो है वो बहुर डल हुआ हुआ है उससे पिर ये प्रॉप्लम आती है कि आप इससे कैसे बचें जूता भी ओपन बहनना है अच्छा मैं आपको थोड़े से जो ट्रिक्स बताने वाली हूँ या जो टिप्स देने वाली हूँ वो क्या है पाओं की स्किन क्यूंके मोटी होती है और हीलिंग पूर होती है तो आप याद रखें कि जैसे हम आपको कहते हैं कि फेस की स्किन की उपर एक्सपोलियेट करें और मॉइस्चराइज करें उसी तरह से इसको भी करना होता है तो आप क्या करेंगे कि जो पाओं की heels हैं अगर वो पटी ही रहती हैं तो आपने ये करना है कि आपने हफ़ते में दो दफाई कर लें कि आप गरम पानी ले लेंगे, गरम पानी में कोई अच्छा सा shampoo डाल देंगे जिसके अंदर पहले से conditioner हो तो बहुत अच्छी बात है उसको आप पानी में mix कर लेंगे पानी इतना गरम हो कि आपको गरम लग तो रहा हो लेकिन जलाए नहीं और आप अपने पाउं उसके अंदर आसानी से रख सके उसके अंदर आप अपने पाउं डाल देंगे और 15-20 मिनट के लिए पााउं अंदर ही रहने देंगे उसके बाद आप पाउं को बाहर निकाल लेंगे और pumil stone या जावा जिसको बोलते हैं अपनी सारी की सारी जो हींज है उनको scrub कर लेंगे ठीके हैं? आपके अप किया करेंगे यह उसके बाद आपने थो लेने पाउंप को और फिर आप अच्छी तरह से मोइस्च जाएक्ट मोईस्चराइज करने के लिए अगर आपके पास और कुछ ना हो तो जैतून का तेल पाउं की तल्वों पे लगाने के लिए बहुत अच्छा है वो आप लगा सकते हैं यह मैं उस वकत की बात करी हूँ जिस वकत आप लिवला प्रॉसस करेंगे तो अगर आप हफते में दो द और किस तरीके से कर सकते हैं और एक अच्छा तरीका जो एक करने का है वो यह है कि आप जो सी सॉल्ट होता है ठीक है समंदरी नमक जिसको बोलते हैं आप वो ले ले और उसके साथ कौफी जो है वो भी डाले दोनों पाउडर की फॉर्म में होंगे आपने यह करना है कि आप आप मॉइस्चराइज करेंगे या कोई क्रीम लगाया करेंगे अपने हाथों पाउं पर तो अंदर अब्सॉप हो जाएगी और आपके हाथ पाउं आपको पहले से बहुत बेतर नज़राएंगे उसी तरह से हाथों के उपर भी आप एक स्पोलिएशन का प्रोसेस ऐसे ही क कर सकते हैं और हाथों के उपर भी जैसे मैंने आपको बताया कि हपते में दो दफा जो है वह आप पानी के अंदर डाल के शैंपू और उसके इलाबा कोई अच्छा कंडिशनर बिल्कुल वही वाला स्टाइल जो है वाप हाथों भी कर सकते लिकिन हाथों की स्केन निस्बत अब हम आजाते हैं कि यह जो निशान पढ़ते जाते हैं पाउं के उपर जूतों के उसका क्या करना है उसमें यह प्रॉब्लम होती है कि कुछ लोगों की स्किन सॉफ्ट होती है तो आपने यह ट्रिक करना है कि आपने जूता कोई भी पहनना हो उससे पहले आप मॉइस्च करने के बाद कोई 10 मिनट के बाद आपने जूते पहने ताकि जो रगड से फ्रिक्शन से जो निशान बनने हैं वो कम से कम बन सके या ना बने एक और जो बहुत ज़रूरी चीज है अगर आप सुभा के वक्त सिर्फ फाली मॉइस्चराइज कर ले संब्लॉक चले नहीं भी ल जो है उनके उपर टैनिंग नहीं होगी उनका रंग जूल से का नहीं और वो बिटकुल साफ सुत्रे रहेंगे और आपको बहुत पसंद आएंगे क्योंके तभी आप एंजॉई साफ होंगे तो तभी आप एंजॉई करेंगे अच्छे अच्छे स्लिपर्स, सैंडल्स और जो है वो ओपन चूस पहन के आपको बखाने जाएंगे